सत श्री अकाल दोस्तों, मेरा नाम है हरजिंदर सिंह और आप देख रहे हैं
Boundless Singh.
दोस्तों, जैसे कि हम पिछली ही वीडियो से बात करते आ रहे हैं कि हमने schengen visa के लिए कैसे अप्लाई करना है अपनी home country या romania से या किसी भी और कंट्री में आप रह रहे हो तो वहाँ से schengen में आपने कैसे schengen visa के लिए अप्लाई करना है। तो पहली वीडियो में मैंने आपको प्रिपरेशन के बारे में बताया था कि आपने कैसे प्रिपेयर करना है अपने आप को वीज़ा अप्लाई करने से पहले। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हो तो आपको उसका लिंक जो है ऊपर मिल जाएगा आई आई बटन पर, और आप वहां से जाकर उस वीडियो को देख सकते हो। उस वीडियो के बाद इस नेक्स्ट पार्ट में हम बात करने वाले हैं प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन की कि आपने schengen visa के लिए डॉक्यूमेंटेशन कैसे करनी है, आपने प्रॉपर डॉक्यूमेंट कैसे तैयार करने हैं और कैसे कहां पर जाकर आपने सबमिट करने हैं ताकि आपको वीज़ा मिल सके। तो सबसे पहले डॉक्यूमेंट में आपने भरनी होती है अपनी डिक्लेरेशन। तो डिक्लेरेशन में क्या होता है कि आपने बेसिकली एक कवर लेटर बनाना होता है जिसमें आपने लिखना होता है कि आप कौन हो, आपका क्या पासपोर्ट नंबर है, आप कहाँ के रहने वाले हो और आपका आ, क्या पर्पस है schengen में जाने का, और आप कहाँ कहाँ विज़िट करने वाले हो, कितने टाइम के लिए वहाँ पर रहने वाले हो। ये सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन है आपने उस कवर लेटर में देनी होती है। और इसमें अगर आपको कोई इनवाइट कर रहा है तो उसकी इनविटेशन की भी इंफॉर्मेशन आपने उस कवर लेटर में देनी होती है, उस डिक्लेरेशन पेपर में देनी होती है, ताकि आप अपना पर्पस ऑफ विजिट जो है schengen में वो क्लियर कर पाओ वीज़ा ऑफिसर को। तो मेक श्योर कि ये जो कवर लेटर जहाँ फिर जो डिक्लेरेशन पेपर होता है ना, ये सबसे इम्पोर्टेंट होता है आपके वीज़ा के लिए। कई बार इसको ज़्यादा सीरियसली नहीं लिया जाता, बट वीज़ा ऑफिसर सबसे पहले इसी पेपर को देखता है। सो, ध्यान रखना है जब भी आप डिक्लेरेशन में अपनी पूरी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं तो हर चीज़ का ध्यान रखना है कि कोई भी फर्जी इन्फॉर्मेशन नहीं देनी, बिल्कुल क्लियर और टू the point information देनी है। सेकंड जो आपका लगता है वो लगता है schengen visa फॉर्म, जो आपको गूगल पर सर्च करने पर ऑनलाइन मिल जाएगा। uh, इस वीज़ा फॉर्म में आपने क्या क्या इन्फॉर्मेशन देनी होती है। सबसे पहली तो जो इन्फॉर्मेशन है वो ये होती है कि इसमें आपको बताना होता है कि आपकी फ़र्स्ट प्लेस ऑफ एंट्री कौन सी है। जो मेरे कहने का मतलब कि अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन देने के बाद, अपने पासपोर्ट अपने डॉक्यूमेंट की इन्फॉर्मेशन देने के बाद आपने जो इन्फॉर्मेशन देनी है उसमें सबसे पहली इन्फॉर्मेशन होगी कि आपकी फर्स्ट एंट्री कहाँ पर है, ठीक है, आप कितनी जगह में, कितनी सिटी में विज़िट करने वाले हो, कितने देशों में विज़िट करने वाले हो, उसकी इन्फॉर्मेशन देनी है। उसके बाद आपने भरना है कि आपका एग्ज़िट पॉइंट कौन सा होगा, आपको सिंगल एंट्री वीज़ा चाहिए या मल्टीपल एंट्री वीज़ा चाहिए। ज़्यादातर इसमें सिंगल एंट्री वीज़ा ही भरा जाता है, क्योंकि जो एक बार जा रहा है बार बार आप इन आउट तो होंगे नहीं, आप जाओगे घूमोगे और वापस आ जाओगे। तो सिंगल एंट्री वीज़ा भरना होता है। और आपको कितने ड्यूरेशन के लिए वीज़ा चाहिए, ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि आपको कितने समय के लिए वीज़ा चाहिए, क्योंकि अगर ये इन्फॉर्मेशन आप क्लियर नहीं नहीं दे पाते तो आपके डॉक्यूमेंट्स गड़बड़ हो सकते हैं। तो आपको अपनी ड्यूरेशन ऑफ टाइम इम्पोर्टेंटली बताना है कि आपको कितने दिन वहाँ पर रहना है। तो इसके बाद आपने देने होते हैं supporting documents. So supporting documents क्या होते हैं कि जो आपने डिक्लेरेशन में बोला, जो आपने शेंगेन वीज़ा के फॉर्म में बोला है, उसको सपोर्ट करने के लिए जो जो डॉक्यूमेंट आपको रिक्वायर्ड हैं वो आपने साथ में लगाने होते हैं। ये बेसिकली एक पूरा फाइल होती है डॉक्यूमेंट्स की जो आपने साथ में सबमिट करवानी होती है। तो इसमें सबसे पहले तो आ जाता है आपका ओरिजिनल पासपोर्ट, वो तो अलग से है, और उसके बाद आपके पासपोर्ट के फर्स्ट पेज, लास्ट पेज और जितने भी वीज़ा आपके पासपोर्ट पर लगे हैं वो सबकी आप अगर कॉपी लगा दें तो वो भी आपका प्लस पॉइंट हो जाएगा। और मेक श्योर कि पासपोर्ट जो है आपका एटलीस्ट सिक्स मंथ के लिए वैलिड होना चाहिए और उस पर दो से तीन पेजेस एम्प्टी होने चाहिए ताकि आपका शेंगेन का वीज़ा स्टिकर लग सके और उस पर स्टम्प्स वगैरह लग सके। नेक्स्ट आपने जो डॉक्यूमेंट लगाने होते हैं वो लगाने होते हैं अपनी फ़्लाइट टिकट की रिजर्वेशन, जिसमें आ जाती है आपकी एंट्री टिकट और exit ticket. But be sure, मैं कह रहा हूँ रिजर्वेशन, कंफर्म टिकट नहीं, बुकिंग चाहिए उनको, रिजर्वेशन चाहिए ताकि आपका पर्पस पता चल जाए कि आप कहाँ से एंट्री करने वाले हो, किस फ्लाइट नंबर से आप एंट्री करने वाले हो, किस देश में, किस सिटी में एंट्री करने वाले हो, और बाद में आप कहाँ से एग्जिट करने वाले हो, किस फ्लाइट नंबर से एग्जिट करने वाले हो। तो उनको सिर्फ बुकिंग चाहिए आपकी, कंप्लीट कंफर्म टिकट नहीं चाहिए आपकी। तो उसके बाद आपको चाहिए होती है होटल की रिजर्वेशन के पेपर्स, ताकि आप बता सको कि किस किस सिटी में आप कहाँ कहाँ पर रुकने वाले हो और वहाँ पर कौन कौन से होटल में रुकने वाले हो। और उसके बाद आपको बताना होता है अपनी ट्रांसपोर्ट की सारी की सारी रिजर्वेशंस। तो ट्रांसपोर्ट की रिजर्वेशन में आप अगर बस की रिजर्वेशन करवाओगे या फिर ट्रेन की रिजर्वेशन कराओगे या फिर पब्लिक ट्रांसपोर्ट की रिजर्वेशन कराओगे तो वो आपके लिए बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा आपकी home country में रहते हुए। तो यहाँ पर मैं आपको एक छोटा सा आइडिया देता हूँ, आप क्या कर सकते हो, किसी रेंटल कार बुकिंग कंपनी से बात कर सकते हो।
तो क्या कर सकते हो, उनसे बात कर कर आप जो है फ्री कैंसलेशन पर रेंटल कार बुक कर सकते हो और उसके डॉक्यूमेंट आप उसके साथ लगा सकते हो। बट इसके साथ आपको अपनी ड्राइविंग लाइसेंस का जो है इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट भी लगाना पड़ेगा, ताकि आप कंफर्म कर सकें कि आप ड्राइविंग भी कर सकते हो। ये नहीं है कि कार बुक कर ली और आपको ड्राइविंग आती ही नहीं, आपका लाइसेंस ही नहीं है और इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट भी नहीं है आपके पास। तो ये भी डॉक्यूमेंट साथ में लगाने पड़ेंगे। और कार रेंट कर लोगे, बाद में जब वीज़ा आ जाए आप उस बुकिंग को कैंसिल भी करवा सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, because आपने फ्री ऑफ चार्ज कैंसिलेशन पर बुकिंग की थी। इसके बाद आपको करवाना होता है अपना मेडिकल इंश्योरेंस, जो जिसमें आपको तीस से पैंतीस हज़ार का कवर मिलना चाहिए, तीस से पैंतीस हज़ार यूरो का कवर मिलना चाहिए। बस ध्यान रखें, मैं ये नहीं कह रहा कि तीस से पैंतीस हज़ार यूरो का आपने इंश्योरेंस करवाना है, कवर तीस से पैंतीस हज़ार यूरो का होना चाहिए, बट आपने इंश्योरेंस जो करना है वो चार से पाँच सौ रुपये के बीच में हो जाएगा india की करेंसी के हिसाब से। सो, इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होगा, ठीक है। तो आप वो करवा लें और उसके डॉक्यूमेंट आपने साथ में लगाने हैं। इसके बाद आते हैं आपके फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट, जिसमें आपने जो है अपनी छः महीने पुरानी बैंक स्टेटमेंट लगानी होती है, जिसमें आपका ढाई से तीन लाख रुपया पड़ा होना चाहिए और उसमें ट्रांजैक्शन होती होनी चाहिए। यहाँ पर मैंने ढाई से तीन लाख इंडियन करेंसी के हिसाब से बोला, आप अपनी home country की करेंसी के हिसाब से चेक कर सकते हैं करेंसी कन्वर्टर पर कि आपको कितना पैसा चाहिए होगा अपने बैंक अकाउंट में। इसके साथ आप अपनी किसी प्रॉपर्टी जो आपके नाम पर है उसके पेपर्स भी लगा सकते हैं, जो आपको प्लस पॉइंट देगी वीज़ा लेने के लिए। और अगर आप किसी बाहर की कंट्री में हैं और आपके पास एम्प्लॉयमेंट है उस देश की, तो आपने अपना एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट, अपने कंपनी के एम्प्लॉय की एन ओ सी, अपना लीव पेपर कि आप छुट्टी पर जा रहे हैं, आप कोई कॉन्ट्रैक्ट फिनिश कर कर नहीं जा रहे, तो छुट्टी का पेपर उसके साथ में लगाना है और पीछे पिछले तीन से छः महीने की सैलरी स्लिप्स साथ में लगानी है, ताकि आपका क्लियरली पता चल सके कि आप कितनी अर्निंग वहाँ उस कंट्री में कर रहे हो और आपके पास एक स्ट्रॉन्ग पर्पस है कि आप schengen में जाकर वहाँ पर ही नहीं रह जाओगे, वापस अपने वर्किंग कंट्री में आकर अपना अपनी जॉब को फिर से ज्वाइन करोगे। इसके बाद आपने सारे के सारे डॉक्यूमेंट लेकर उनकी एक फ़ाइल तैयार कर कर उसको सबमिट करवाने जाना है एम्बेसी में। बट मेक श्योर के एम्बेसी जिसमें आप सबमिट करवाने जा रहे हो, जिस देश की एम्बेसी में सबमिट करवाने जा रहे हो, वो आपसे डायरेक्टली डॉक्यूमेंट लेती है, जहाँ अपॉइंटमेंट पर लेती है, जहाँ फिर indirectly V S V F S के थ्रू लेती है। तो अगर तो वो एम्बेसी वी एफ एस के थ्रू लेती है तो वी एफ एस क्या होती है कि एक अथॉरिटी है जो एम्बेसी के बिहाफ पर आपसे डॉक्यूमेंट कलेक्ट करती है और एम्बेसी को देती है, इसका एम्बेसी से कोई भी लेना देना नहीं है। तो आपने एक अपॉइंटमेंट लेनी है उनकी ऑनलाइन, और उसके बाद आपने उस जगह पर जहां पर आपको बुलाया गया है उन वो उस ऑफिस में जाना है। जाकर अपने डॉक्यूमेंट जो है सारे के सारे जो आपने बनाकर साथ में रखे हैं और अपनी फ़ोटोग्राफ जो पासपोर्ट साइज़ होंगी वाइट बैकग्राउंड के साथ अस्सी परसेंट फेस के साथ, और अपना ओरिजिनल पासपोर्ट साथ में देकर वहाँ पर जाकर अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कराने हैं और अपने फिंगरप्रिंट जाकर देने हैं। उसके बाद आपको वेट करना पड़ेगा पंद्रह से बीस वर्किंग डेज़ का, जो एम्बेसी कहती है। कई बार इससे पहले भी आ जाता है और थोड़ा सा दिन, एक दो दिन, दो चार दिन ऊपर लग सकते हैं, इसलिए मैंने पंद्रह से बीस दिन का कहा है। बट मैं वर्किंग डे की बात कर रहा हूँ, सैटरडे संडे और नेशनल हॉलीडेज़ में इंक्लूड नहीं होंगे। तो इतने दिन में अगर आपके डॉक्यूमेंट सब कुछ सही रहता है, सारा का सारा आपका प्रोसेस जेन्युइन है, जो आपने डॉक्यूमेंट लगाए हैं जेन्युइन हैं और आपको बिल्कुल एम्बेसी के वीज़ा ऑफिसर के सामने आपको जेन्युइन शो कर रहे हैं, तो आपका वीज़ा लग जाएगा और आप इजीली अपनी ड्रीम कंट्री में घूमने के लिए जा सकते हो। तो यही था सारा का सारा जो शेंगेन का डॉक्यूमेंट प्रोसेस था। इसके अलावा अगर छोटे मोटे कुछ और चेंजेस हों जहाँ फिर छोटे मोटे डॉक्यूमेंट और लगें तो वो आपको साथ में ही पता चलते जाएंगे। आप इस काम के लिए जब से तैयारी करनी शुरू करोगे साथ में आपको वो चीज़ें पता चलती जाएंगी। बाकी के जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट हैं मैंने इस वीडियो में कवर कर दिए हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो आपके लिए काम की रही होगी, आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और चैनल के सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिए। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नई वीडियो में नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए सत श्री अकाल।